नमस्कार दोस्तों, डाक्टर आशीज जेन, होमोपेतिक कंसल्टेंट और मेडिकल प्रेक्टेशनर आज मैं आपको एक और नई डीसीज के बारे में थोड़ी चर्चा करूँगा जिसे अर्टियूम्यून डीसीज, जिसे हैं HLA B27 पाजिटिव कभी बार पेशेंटों के ब्लट में रिपोर्ट कराई जाती है, HLA B27 पाजिटिव के लिए है अगर यह पाजिटिव आता है, मिन्स हमारे शरीर में हुमन लुकोसाइट, एंटिजन जो होता है यह पाजिटिव आ जाता है, अभी इस पाजिटिव आने से क्या होता है इसको पाजिटिव आने से हम लोग कहते हैं, आट्योमिन डीसीज के लिए आप रिजिस्टेंस हो गए है आपके सरीर में आट्योमिन डीसीज बनने लगती है, जिसकी वज़े से एंकालोस्पॉंडिलाइटिस इससे कि हातों की जोडों में दर्ध होना, रिमा आर्थराइटिस, जोडों की शिकायत होना, गर्दन में भी दर्ध होना, ये सारी शिकायते दिखाई देती है इससे हातों में दर्ध होता है, और इसका किसी भी प्रकार की modern medical system में treatment अवेलेबल नहीं होता है तो होमोपेटी दवायों से हम इसको ठीक कर सकते हैं, ये एक बहुत बड़ी research है, इसके साथ साथ हम आपको ये भी कहेंगे कि होमोपेटी में एक AC विशे पर जर्चा कर रहा हूं, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये बीमारी कभी ठीक नहीं होती है लेकिन HLAB 27 भी ठीक हो सकता है, अगर किसी को HLAB 27 पाजिटिव आया है, तो मेरा आप लोगों से विशेश अनुरोद है कि आप होमोपेटी की ओर देख सकते हैं, होमोपेटी दवायों में काफी अच्छे रिजल्ट मिले हैं मुझे इसके लिए, और मेरा आप लोगों से व जड़ा जयादा लोगों का आप यह संविश्यां पहुंचा है, तो वह ठीक हो मेरा तिल्ट मिले और ठीक हो सकते हैं, तेंक you for watching my videos